सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं लिखा हुआ है All India Institute of Medical Sciences Madurai Tamil Nadu, Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan Madurai. तो दोस्तों AIIMS TAMIL Nadu की तरफ से वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है। सेंट्रल गवर्नमेंट का ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे रहेगा। एम्स की जितनी भी वैकेंसी है केंद्र सरकार के तहत यहाँ पे रहती है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब आप लोग के यहाँ पे रहने वाली है। 5 अगस्त 2023 को ये जानकारी ऑफिशियली इसमें आपको यहाँ पे दे दी गई। और देखिए वेरियस अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इन वैकेंसीज को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट इसको यहाँ पे आवेदन कर दें। तो चलिए पूरी जानकारी हम लोग यहाँ पे वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य विभाग की ऑल इंडिया वैकेंसी की जानकारी आगे भी पाते जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लीजिए। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो इसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी, तो ये दो अलग अलग ग्रुप्स की ये वैकेंसी है। ग्रुप बी की पोस्ट की जो यहाँ पे जो टेबल है ये वाली यहाँ पर आएगी और ग्रुप सी की जो यहाँ पे जो टेबल है इसमें अलग अलग पोस्ट ये वाली टेबल आप लोगों की यहाँ पे रहेगी। तो ग्रुप बी की बात करते हैं तो लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन असिस्टेंट, तो एक पद इसमें अनरिजर्व के लिए शामिल किया गया। इसके बाद टेक्नीशियन लेबोरेटरी, तो लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है, इसमें एक पद है, ये भी अनरिजर्व में यहाँ पे शामिल किया गया। इसके बाद वार्डन, तो वार्डन के इसमें यहाँ पे दो पद है और ये भी अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए शामिल किया गया। तो ग्रुप बी के कुल मिला के चार पद इसमें शामिल किए गए और चारों पद यहाँ पे अनरिजर्व यहाँ पे कैटेगरी कैंडिडेट के लिए रहेंगे। इसके बाद आप लोग यहाँ पे देखें कुछ पोस्ट यहाँ पे और है। STENOGRAPHER, तो STENOGRAPHER की दोस्तों इसमें आप एक पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए। इसके बाद अपर डिवीज़न क्लर्क, तो UDC की पोस्ट है, क्लरिक क्लरिकल पोस्ट है, क्लर्क की ये वैकेंसी है, इसमें दो पद हैं, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए रहेंगे। इसके बाद लिखा है लोअर डिवीज़न क्लर्क, तो LDC की इसमें एक पोस्ट और इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर ली गई है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए रहेगी। तो ग्रुप सी से करीब करीब चार पद इसमें यहाँ पे शामिल किए गए, ये सभी पद यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए रहेंगे। तो ग्रुप बी और ग्रुप सी के पोस्ट को मिला के आठ पद इसमें शामिल किए गए, ये आठों पद अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिए गए हैं। इसके लिए आपको अप्लाई करना है और आपको पूरा detailed notification, qualification, experience, fees की जानकारी, मोड ऑफ एग्जामिनेशन, पेमेंट की जानकारी, सारी जानकारी आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी। और यहाँ पे देखिए लिखा है ऑनलाइन अप्लाई करना है, तो इसके जो रजिस्ट्रेशन है आप लोगों के 5 अगस्त से ये जो है स्टार्ट यहाँ पे हो चुके हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा है last date for online application, तो देखिए 30 अगस्त 2023 साढ़े चार बजे, तो 30 अगस्त 2023 ये जो है आपके आवेदन करने की लास्ट डेट यहाँ पर रहने वाली है। और इस डेट तक आप लोगों को अपना ऑनलाइन मोड में अपना आवेदन फिल कर देना है, आप लोगों को अपनी जानकारी वहाँ पे ऑनलाइन मोड में भेज देनी है।
और दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपको यहाँ पे रीड करके बताई, ये नोटिफिकेशन आपको दैनिक भास्कर में मिल जाएगा। और जो 5 अगस्त का जो दैनिक भास्कर है उसमें ये नोटिफिकेशन आपको इसमें प्रोवाइड करा दिया गया है। और आ, कुछ समय में ये जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी पब्लिश आपको जो है देखने को मिल जाएगी। तो जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं यहाँ पे कवर करूँगा और आपको बताऊँगा कि क्या-क्या इसमें आपको जो है योग्यता मांगी जा रही है इन वैकेंसीज़ को अप्लाई करने के लिए। तो अपडेट जो भी था मैंने यहाँ पे कवर किया। सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और वैकेंसीज़ की जानकारी आगे भी पाते जाएँ। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.